केम छो? मजा में छो? ठीक है जी, हम भी खुश हैं, आप भी खुश हैं, और क्या चाहिए। और आज एक किसी ऑडियंस ने मुझे बोला था typhoid के ऊपर आप एक वीडियो बनाएं, तो मैं लेकर आया हूं। आपका सेवक आपके सामने हाजिर है। प्रधान सेवक नहीं हूं मैं, <laughs> सेवक हूं सिर्फ। और टॉपिक है typhoid. और typhoid में क्या प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम क्या होती है? Typhoid कई बार होता ही नहीं है और आप typhoid का मरीज बना दिए जाते हो और आप इंजेक्शन लगवाते रहते हो, ये करते हो, तो महीना महीना हो जाता है बुखार को, लेकिन typhoid का इलाज चलता रहता है। और छः महीने बाद भी टेस्ट कराओ फिर typhoid आ जाता है, तीन महीने बाद कराओ फिर typhoid. अबे कौन सा typhoid है जो छः छः महीने चलता है? ऐसा कुछ नहीं है। तो मैं बताऊंगा इसकी, इसमें प्रॉब्लम क्या है। पहले तो ये बता दूं typhoid होता कैसे। Typhoid होता है एक साल्मोनेला टाइफी नाम का और कुछ और पैराटाइफी होते हैं बैक्टीरिया जिनसे ये होता है। गंदे पानी और फूड से होता है, तो इसलिए बाहर का मत खाएं ज़्यादा गंदी मंदी जगह का। लक्षण क्या होते हैं? फीवर स्टेप लैडर पैटर्न होता है, मतलब आज अगर सौ है अगले दिन एक सौ एक हो जाएगा, एक सौ दो हो जाएगा, एक सौ तीन, ऐसे बढ़ता जाता है फीवर। और साथ में पेट की प्रॉब्लम्स होती हैं, डायरिया, कॉन्स्टिपेशन, उल्टी, पेट में दर्द, ठीक है। और कॉम्प्लिकेशन कई बार बहुत बड़ी बड़ी हो जाती हैं, इसलिए इसको डायग्नोस करना भी ज़रूरी है। जैसे कि पेट की आंत फट सकती है क्योंकि पेट पे असर करता है, या दिमाग में चला जाए तो एंट्रिक एनकेफेलोपैथी नाम की बीमारी होती है, दिमागी बुखार जिसको बोलते हैं, तो दिमाग में भी जा सकता है। हाँ, अब प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है, इनके जो टेस्ट हैं वो रिलायबल नहीं है। तीन टेस्ट हैं, टाइफीडोट आईजीएम जो दो या तीन दिन के बाद पॉजिटिव आता है, विडाल जो पाँच दिन के बाद पॉजिटिव आता है, और तीसरा ब्लड कल्चर। सिर्फ ब्लड कल्चर एक ऐसा टेस्ट है जो जिसकी इंपॉर्टेंस सबसे ज़्यादा है और वो सब एक्यूरेट एक्यूरेसी सबसे ज़्यादा है। बाकी टेस्टों की एक्यूरेसी इतनी नहीं है। आप किसी लैब से कराओगे वहाँ नेगेटिव आ रहा होगा, दूसरे में पॉजिटिव आ रहा होगा, सच में। और बीमारी नहीं है तो पॉजिटिव आ जाता है, बीमारी है तो नेगेटिव आ जाता है। तो इनकी वैल्यू बहुत कम हो गई इन टेस्टों की सिवाय ब्लड कल्चर के। तो इलाज जो है ना वो दिमाग से करना दोस्तों। हम जब पढ़ते थे, आ, मैं जब Lucknow medical college, King George medical college में था, हमारे टाइम पे ना पहले पेशेंट को बिना टेस्टों के ही डायग्नोस करना होता था, फेल कर दिया जाता था अगर आप, और इतना डांटते थे अगर आपने टेस्ट पहले करा दिए। वो कहते थे पहले ऐसे ही बताओ है क्या। अब तो पहले ही जाते ही छत्तीस टेस्ट लिख दिए जाते हैं, ये कराओ वो कराओ। चलो कोई बात नहीं, सबका अपना अपना एक स्टाइल है काम करने का। तो आ, मैं ये बताना चाहता हूँ कि मेरे पास जो पेशेंट आते हैं typhoid के, जिनको एक महीना हो गया है, हल्का बुखार चल रहा है, लो ग्रेड फीवर है, नाइन्टी नाइन हंड्रेड होता है। अच्छा मैं पहले ये बता दूं नॉर्मल टेम्परेचर बॉडी का होता कितना है। सुबह 98.6, शाम को 99.6 तक नॉर्मल बुखार हो सकता है किसी को भी। नॉर्मल बॉडी का टेम्परेचर इतना हो सकता है। अगर आपका 98.6 के आसपास शाम को आ जाता है तो कोई बुखार नहीं है। और ख़ासतौर से बरसातों के दिनों में जब ह्यूमिडिटी होती है, हमारा पसीना नहीं निकलता तो बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है। और भी कुछ बीमारियाँ जिसमें बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है या आपको लगता है कि अंदर से बुखार है लेकिन आता नहीं है, जैसे कि खून की कमी, उसमें भी हल्का फुल्का बुखार आ सकता है। स्ट्रेस, टेंशन, उसमें क्या होता है, बॉडी की मसल टाइट रहती है, टेंशन में हो तो वो भी आपका बॉडी के टेम्परेचर को बढ़ा सकता है। तीसरा होता है हाइपरथायराइडिज्म, है ना, और थायराइड में जिसमें हार्मोन बढ़ जाते हैं। और चौथा होता है कोई और इन्फेक्शन हो, वही मैं बात करने जा रहा हूँ कि जब मैं इन typhoid के पेशेंट को देखता हूँ जिसको एक महीने से typhoid बता रखा है और कोई जिस पे भी जाते हैं वो इंजेक्शन ठोक देता है, गोलियाँ देता है, तो इसमें से 20-25 परसेंट पेशेंट तो ट्यूबरक्लोसिस के निकल आते हैं, टीबी के, जो बहुत कॉमन है इंडिया में। तो इसलिए कईयों में यूरिन इन्फेक्शन होता है, किसी में कुछ और निकल आता है। तो typhoid को डायग्नोस तो करें लेकिन ओवर डायग्नोस हो रहा है। छः महीने बाद भी जाते हैं तो डॉक्टर बोल देता है typhoid, तीन महीने बाद क्यों, ये टेस्ट पॉजिटिव आते रहेंगे, एक टेस्ट छः महीने तक पॉजिटिव आ सकता है typhoid का। प्रॉब्लम यही है, टेस्ट कराने बहुत आसान है उनको, लेकिन आपस में उनका कोरिलेशन बहुत मुश्किल है। <laughs> चलो ये था typhoid के ऊपर मेरा एक छोटा सा कि इन टेस्टों पे बहुत ज़्यादा हम रिलाई नहीं कर सकते, इनकी वैल्यू के ऊपर नहीं कर सकते। और करना क्या अगर typhoid हो जाए, बचाव के तरीके तो आपको पता है, साफ पानी पिए, ये करें, वैक्सीन लगवा सकते हैं typhoid की, हालांकि बहुत ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम ये हो रही है कि हम जब इतनी एंटीबायोटिक बिना बात के खाए जाते हैं typhoid के नाम पे, तो इस बॉडी ने उस typhoid के बुखार जब होता है तो उस दवाइयाँ काम करना बंद कर देती हैं, रेजिस्टेंस डेवलप हो जाता है, क्योंकि इतनी एंटीबायोटिक का ओवर यूज़ हो चुका है कि नॉर्मल दवाइयाँ जो हम लोग यूज़ करते थे वो काम ही नहीं करती हैं। अल्टीमेटली फिर इंजेक्शन हमें भी लगाने पड़ते हैं और कई बार उतने इंजेक्शन की भी डोज इतनी हाई देनी पड़ती है। ये इसलिए हो रहा है ओवर यूज़, बिना बात के यूज़। <laughs> हर पेशेंट को typhoid typhoid typhoid, ना ये तो ऐसा लगता है कि धंधा हो गया typhoid के नाम पे, सच में। इसका तो फ़ायदा उठाते हैं लोग। ज़रा सा वो कुछ हुआ नहीं, typhoid हो गया आपको, typhoid हो गया, आप इंजेक्शन लगवाओ। फाइनेंशियली भी आपकी ऐसी तैसी होती है और वैसे भी मेंटली भी आप सिक हो जाते हो, जबकि typhoid है नहीं। कई बार तो बुखार ही नहीं होता, पेशेंट को फीवर ही नहीं होता तो भी वो typhoid बोल देते हैं, अरे उसको फीवर ही नहीं है, आप typhoid कैसे बोलो। typhoid के पेशेंट में हाई ग्रेड फीवर होता है, 101, 102, 103, जिसको फीवर ही नहीं है, अब उसका टेस्ट तो आता रहेगा एक छः महीने तक पॉजिटिव। उसके पेशेंट भी मेरे से पूछते हैं सर दोबारा टेस्ट कराना है क्या, मैं बिल्कुल मना कर देता हूँ, बिल्कुल नहीं कराना। क्लिनिकली हमने देखना है कि आपको फीवर आ रहा है नहीं आ रहा, बस उसी बेस पे एक बार टेस्ट करा लिया बहुत है भाई। चलो कैसा लगा मेरा टॉपिक, और अगर अच्छा लगा तो अपने इस प्यारे से डॉक्टर को, मैं प्यारा <laughs> भगवान के नाम, भगवान को प्यारा ना हो जाऊं, मेरे लिए दुआ करना। और मैं आज आपको एक बात बताना चाहता हूँ, मेरे पास रोज़ अननोन लोगों के फ़ोन आ रहे हैं, पूरे इंडिया से आ रहे हैं और मैं बहुत खुश हूँ, इसलिए इतना मोटिवेशन है कि हर रोज़ एक नया वीडियो लेकर आता हूँ। कल मेरे पास एक बहुत ही, एक कहीं मुंबई से किसी एक लेडी थी, शायद एक 61 ईयर उनकी एज थी, उन्होंने मुझे कॉल किया, बंगाली थी वो। तो she was so happy मुझे देख के कि कहती मैं आपको देख के सच में बहुत अच्छा लगता है और आप जो काम कर रहे हो और एक दिन आप बहुत बड़ा काम करोगे, ये है वो है। और उनके हस्बैंड की अभी डेथ हुई है। तो मैं इतना इमोशनल हो गया उनसे बात करके।
क्या बोलूँ। तो ये अभी शुरुआत है, आगे चल के मैं <laughs> सबसे बात नहीं कर पाऊँगा, लेकिन आप जो प्यार दे रहे हैं ना, सच में मुझे बहुत इमोशनल हो गया हूँ और इसीलिए मैं हर रोज़ कोशिश करता हूँ एक वीडियो में ज़रूर लेके रहा हूँ और जो मैं आपके लिए कर सकता हूँ ज़रूर करूँगा, क्योंकि भगवान ने एक डॉक्टर बनाया है ना, सच में डॉक्टर बनना अपने आप में बहुत बड़ा एक कहते हैं ना, क्या उर्दू में बड़ा है कि एक बहुत बड़ा भगवान ने आपको एक एहसान किया आपके ऊपर, आपको डॉक्टर बना के। कहते हैं कि भगवान के बाद डॉक्टर ही होता है। <laughs> वो बात अलग है कि आजकल भगवान के बाद जो डॉक्टर्स हैं उनमें हर तरह के डॉक्टर हैं, लेकिन अपना काम अच्छे से करो और मैं जो काम कर रहा हूँ मुझे लगता है कि शायद आप लोगों को पसंद आ रहा है और अगर आप मुझे आगे बढ़ाएंगे तो मैं और अच्छा करूँगा, क्योंकि अंदर से एक मोटिवेशन मिल रहा है, अंदर से लग रहा है कि हाँ यार ये लोगों को भी अच्छा लग रहा है। तो आपको नहीं अच्छा लगेगा ना तो मेरी भी हिम्मत टूट जाएगी। तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करें और मेरे इस चैनल को आगे बढ़ाते रहें। Thank you very much. शुभ रात्रि, शबा खैर। अरे बंद नहीं होता यार, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। ओ माय गॉड।